दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Flipkart में add to cart क्या होता है और add to cart का Flipkart में क्या यूज होता है। दोस्तों, जब आप अपने Flipkart ऐप में जाएंगे, उसके बाद दोस्तों जब आप किसी भी प्रोडक्ट को खरीदने के लिए जब आप उस प्रोडक्ट को ओपन करेंगे तो आपको देखिए यहाँ एक ऑप्शन मिल जाएगा add to cart का। तो आखिर इसका क्या यूज है और ये किस लिए होता है, इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले गाइज, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए देखिए हम सबसे पहले यहाँ से एक प्रोडक्ट को ओपन कर लेते हैं और प्रोडक्ट को ओपन करने के बाद हम इसे जो है add to cart कर देते हैं, यहाँ add to cart पर क्लिक करके। तो, तो इसी तरीके से आपको add to cart पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका वो प्रोडक्ट कार्ट में ऐड हो जाएगा। अब अब देखिए आप कार्ट में ऐड प्रोडक्ट को कैसे देख सकते हैं, तो उसके लिए देखिए ऊपर आपको यहाँ कार्ट का आइकॉन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपने जितने भी प्रोडक्ट को कार्ट में ऐड कर रखा होगा वो सारे प्रोडक्ट यहाँ पर आ जाएंगे। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने जो है आठ आइटम को यहाँ कार्ट में ऐड कर रखा है। तो दोस्तों देखिए इसका ये यूज है कि अगर आप दोस्तों एक ही बार में चार पांच प्रोडक्ट को ऑर्डर करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको हर प्रोडक्ट को ऑर्डर करने के लिए जो है हर प्रोडक्ट में आपको हर बार जो है अपना एड्रेस देना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों जब आप उस प्रोडक्ट को कार्ट में ऐड कर देंगे तो दोस्तों आप चाहे तो एक ही बार जब आप यहाँ पहले से ऑर्डर पर क्लिक करेंगे, उसके बाद दोस्तों जब आप यहाँ एड्रेस फिलअप करके जब आप यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक करके जब आप ऑर्डर को सबमिट कर देंगे तो दोस्तों उसके बाद जो है आपके सारे प्रोडक्ट का ऑर्डर यहाँ से एक ही बार में हो जाएगा और दोस्तों आपका वो सारा प्रोडक्ट आपके उस एड्रेस पर आ जाएगा। तो दोस्तों इसका बेसिकली यही यूज है कि आप चाहे तो इसमें बहुत से प्रोडक्ट को ऐड करके आप एक ही बार में यहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं। एक ही बार में आप अपना एड्रेस फिलअप करके और एक ही बार में आप सारे प्रोडक्ट को अपने पास मंगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है इस वीडियो को लाइक करिए और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।